Hello guys, welcome to Techinfo with Kunal और मैं लेके आ गया हूं आपके लिए बिल्कुल एक नया video. और आज मैं आपको बताने वाला हूं आप किस तरीके से अपने t55 smartwatch पर Siri voice asistant का यूज़ कर सकते हो। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को SUBSCRIBE कर दो यार, और साइड में जो बेल आइकॉन है वो भी दबा दो। बहुत लोग इसको नहीं कर रहे हैं तो प्लीज़ SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले जो हमारे ट्विक फैमिली मेंबर ने जिसने हमें इस फीचर के बारे में इंफॉर्मेशन दी है उसका नाम है रॉय टेक। तो thank you so much Roy Tech आपको इस इन्फॉर्मेशन देने के लिए। तो अब हम बताते हैं कि किस तरीके से आप अपने जो Siri voice asistant का फीचर है अपने t55 smartwatch पे उसको यूज़ कर सकते हैं। सबसे मेन चीज़ जो है आपको जो करनी है वो है ब्लूटूथ में अपने डिवाइस के नाम पे कॉल ऑडियो और मीडिया ऑडियो, ये दोनों चीज़ें आपको ऑन करनी है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको स्किप मत करिएगा वरना आपका ये जो असिस्टेंट है वो वर्क नहीं करेगा। तो ब्लूटूथ ऑन करके अपना वेल ऑडियो जो है उसको कनेक्ट करना है अपने वॉच के साथ और साथ में दोनों चीज़ें एनेबल करनी है। उसके बाद आपको जाना है आपके फिट प्रो ऐप में और वहाँ पे आपको अपनी वॉच को कनेक्ट करना है। देखिए इस तरीके से आपकी t55 smart watch यहाँ पर कनेक्टेड शो होनी चाहिए और ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको सबसे पहले करके रखनी है। उसके बाद आपको सिर्फ सिंपली चीज़ क्या करनी है कि आपके जो होम स्क्रीन है वॉच की वहाँ पर जाके सिर्फ क्लिक करके रखना है अपने क्राउन को। क्राउन को आप जैसे ही क्लिक करोगे वैसे ही आपका Siri असिस्टेंट जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा कुछ इस तरीके से। और वहाँ पर आपको you can make me, you can ask me something ऐसा कुछ भी लिखकर आ जाएगा। तो इस तरीके से आपका जो फ़ोन है उसमें भी आपका जो गूगल असिस्टेंट है वो ऑन हो जाएगा जैसे ही आप वहाँ पर जो क्राउन है उसको प्रेस करते हैं। और उसके बाद जो है आप अपनी ही वॉच से कुछ भी कहकर वहाँ पर वेदर या जो भी चीज़ें आपको voice asistant से पूछनी है वो आप सारी चीज़ें पूछ सकते हो। तो ये बहुत ही अच्छा फीचर है और मुझे बहुत टाइम बाद मिला ही है क्योंकि मैंने ट्राई किया था वो पहले नहीं हो रहा था। तो इसके लिए सबसे मेन चीज़ वही है कि आपके ब्लूटूथ में आपका कॉल ऑडियो और मीडिया ऑडियो जो है ये ऑन रहना चाहिए और साथ में फिट प्रो ऐप में आपकी वॉच कनेक्टेड रहनी चाहिए, तभी ये वो करेगा, उसके अलावा वर्क नहीं करेगा। तो कुछ कुछ ऐप में अगर आपके वॉच में अगर ये नहीं हो रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि अगर नहीं हो रहा है तो, बट क्योंकि मेरे वॉच में हो रहा है तो आपके वॉच में भी ये हो जाना चाहिए। बस आपको अपना Siri voice asistant अगर यूज़ करना है तो आपका क्राउन दबा के रखिए और आपका जो है वॉच पर आपका Siri voice asistant दिखाने लगेगा और साथ में आपके फ़ोन में साइमल्टेनियसली जो अपना गूगल voice asistant है वो शुरू हो जाएगा। तो Siri voice asistant मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इसका जो लुक है ओवरऑल वॉच पर वो Siri असिस्टेंट के जैसा दिखता है, बट एक्चुअली एक और कुछ नहीं है, ये बस अपने को जो हमारा गूगल voice asistant है उसको ट्रिगर करने के लिए एक बटन दिया हुआ है। बट हमारे वॉच में जो माइक्रोफोन है उसकी वजह से हम लोग वॉच में इसको बोल सकते हैं डायरेक्टली और वो चीज़ जो है हमारे फ़ोन में voice asistant जो रहेगा वो कैच कर लेगा। तो ये बहुत ही अच्छा फीचर है और बहुत ही सही लगा मुझे, और मुझे पता ही नहीं था कि ये हमारे वॉच में ये फीचर है। तो ये काफ़ी अच्छा हो गया है कि अभी हम लोग जो है जो भी सा-, सारा सर्च होगा वो हम लोग डायरेक्टली अपने वॉच के थ्रू कर पाएंगे। तो यही बहुत ही अच्छी चीज़ हमको मिली है। तो यही था video गाइस। अगर आपको ये video पसंद आया है तो प्लीज़ इस video को लाइक कीजिए और चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं t55 smartwatch और अदर smart watch रिलेटेड नए नए वीडियोस लेकर आते रहता हूँ। और नेक्स्ट video में हम लोग बात करने वाले हैं डिस्कनेक्टिंग वाला प्रॉब्लम, क्योंकि मैंने पोल लिया था एक और उसमें मुझे समझ में आया था कि बहुत लोगों को डिस्कनेक्टिंग प्रॉब्लम हो रहा है, तो हम लोग वो नेक्स्ट टाइम में बिल्कुल देखेंगे। तो फिलहाल के लिए टेक केयर, बाय बाय।